आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with SANGEETA में मैं SANGEETA स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है ये आपका ugc net के 2019 के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में पूछा जा चुका है। और जब मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस कर रही थी तो मुझे लगा कि ये क्वेश्चन जो है ये आप लोगों तक भी पहुंचना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अभी करंट में देखा जाए तो इससे लेकर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए क्लास को लेट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। आभासी समुदाय, जिसे virtual community बोला जाता है, इस शब्द का प्रतिपादन Howard rheingold के द्वारा किया गया। तो उनकी थोड़ी सी हम लोग जीवनी देख लेते हैं, उनके बाद हम लोग उनकी जो थ्योरी है उसे देखते हैं। तो Howard rheingold का जन्म 7 जुलाई 1942 को अमेरिका के फिनिक्स में हुआ था। वे एक अमेरिकी आलोचक हैं, लेखक और शिक्षक हैं जो आधुनिक संचार मीडिया जैसे इंटरनेट हो गया, आपका मोबाइल हो गया, टेलीफोन, ये इसको उन्होंने किस में रखा है, आभ-, आभासी समुदाय में रखा है। और इसी के अंतर्गत उन्होंने सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक इसके जो निहितार्थ है उसे अपने शब्दों में उन्होंने विशिष्ट रूप से इसे अलग पहचान देने के लिए प्रयोग किया गया। तो हम कह देख सकते हैं कि आभासी समुदाय आखिर है क्या। तो एक आभासी समुदाय इंटरनेट या अन्य सहयोगी नेटवर्क पर समान रुचियों और भावनाओं को साझा करने वाले लोगों का एक समूह होता है। देखिए, जैसे हम लोग क्या होते हैं, अक्सर अपन आपने देखा होगा कि हम बहुत सारे ग्रुप में जुड़े होते हैं, बहुत सारे फेसबुक ग्रुप हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, हमारे टेलीग्राम में बहुत सारे ग्रुप में हम लोग जुड़े हुए रहते हैं। तो उनसे क्या होता है, हम एक प्रकार से कनेक्ट हो जाते हैं, उनसे हम वर्चुअली कनेक्ट होते हैं, लेकिन उनसे हमारा जो कनेक्ट है वो इस प्रकार का हो जाता है कि हम उन नहीं लगता है कि हम उनसे कैसे वर्चुअली कनेक्ट हैं, बल्कि ऐसा लगता है कि हाँ, हम उनसे रियल में जुड़े जुड़े हुए हैं। जैसे कि हमारे गांव या हमारे आसपास की जो कम्युनिटी होती है, वहाँ के जो सदस्य होते हैं उनके साथ जो हमारा बिहेवियर होता है, हमारा जो रिलेशन होता है, हमारे जो ये इंटरनेट के माध्यम है और उनसे जो हमारा रिलेशन है वो उसी को ही आभासी समुदाय बोला जाता है।
यानी कि किसी ग्रुप में ऐड होना। जैसे कि मान लीजिए कि मैं आप लोगों को फेस यहाँ पे यूट्यूब में पढ़ा रही हूँ, इसके लिंक मैं फेसबुक में दे रही हूँ, टेलीग्राम में दे रही हूँ, तो आप लोग क्या कर रहे हैं, मुझसे जुड़ रहे हैं, मेरी बातों को मैं जो आप लोगों को बता रही हूँ वो आप लोग तक पहुँच रहे हैं। आपके जो क्वेश्चंस रहते, जो क्वेरीज रहती हैं वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताते हो, तो इससे क्या हुआ, हमारे बीच एक रिलेशन बन रहा है। मैं तो आप लोगों को नहीं जानती या आप भी मुझे पूरे अच्छे प्रकार से नहीं जानते, लेकिन क्या ऐसा लगता है कि हम लोग एक दूसरे को नहीं जानते हैं? बल्कि हमारा जो रिलेशन है वो इतना इंटरकनेक्टेड हो चुका है कि जैसे लगता है कि हम लोग क्या है, एक कम्युनिटी के सदस्य हैं। और वो कौन सा कम्युनिटी है, तो वो virtual community है। इस जो virtual community है, ये Howard rheingold की जो थ्योरी है, इसमें उन्होंने उनकी जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट बुक है द virtual community, जिसका उन्होंने प्रतिपादन 1993 में किया था, इसमें उन्होंने इस अपने थ्योरी के बारे में बताया है। ऐसे तो Howard rheingold ने बहुत सारे पुस्तकों की रचना की है, जिसमें से exploring the world of lucid dreaming 1990 में प्रकाशित हुई थी। स्मार्ट मोब्स इसको 2002 में प्रकाशन किया गया था। उसके बाद आपका net smart how to thrive online, इसकी प्रतिपादन 2012 में की गई थी। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका virtual community है, आभासी समुदाय है, इस शब्द को सर्वप्रथम Howard rheingold ने प्रतिपादन किया था, जिन्होंने the well नामक अपने पहले प्रमुख इंटरनेट समुदायों में इसे एक बनाया और उन्होंने अपनी पुस्तक द virtual community में इसमें उन्होंने आभासी समुदाय को सामाजिक एकीकरण का एक रूप में परिभाषित किया जो इंटरनेट से उभरता है जब पर्याप्त लोग सार्वजनिक चर्चाओं को लंबे समय तक करते हैं। हम लोग व्हाट्सएप में क्या करते हैं, एक दूसरे को चैटिंग करते हैं तो वो हमारा कुछ लंबे समय तक रहता है, एक साइबर स्पेस रहता है हमारे बीच, उसे ही क्या बोला जाता है, आभासी समुदाय या virtual community बोला जा सकता है। हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक आभासी समुदाय जो है वो व्यक्तियों को एक सामाजिक नेटवर्क है जो विशिष्ट सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़ते हैं, संभावित रूप से पारस्परिक हितों या लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए भौगोलिक और राजनीतिक सीमाओं को पार करते हैं। सबसे व्यापक आभासी समुदाय में कुछ ऑनलाइन समुदाय के लोग भी होते हैं जो कि सोशल नेटवर्किंग सेवाओं के तहत काम करते हैं, जैसे आपका ट्विटर हो गया, फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, ये सभी जो है वो किस में आ जाएंगे, आभासी समुदाय में आ जाएंगे। हमें एक फीलिंग आती है कि हम कैसे हैं, एक दूसरे के साथ आभास आपसे आपस में जुड़े हुए हैं।
ठीक है। और ये जो हमारा जुड़ा हुआ जुड़ापन है, ये हमारी जो फीलिंग है रियल नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग एक दूसरे से कनेक्टेड मानते हैं। जैसे लगता है कि हमारा जो रिलेशनशिप है वो एक कम्युनिटी के माध्यम से है। जैसे हम लोग परिवार में क्या होते हैं, आमने सामने का हमारा रिलेशन रहता है परिवार के सदस्यों के साथ, उसी प्रकार से हमारा जो इंटरकनेक्टेड का माध्यम है, जो virtual community का माध्यम है, जैसे फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, तो इसमें क्या होता है कि हम लोग एक दूसरे से जुड़ते हैं। जैसे मान लीजिए आप फेसबुक चला रहे हैं, आप इंडिया से हैं, लेकिन आपका जो फ्रेंड है वो अमेरिका में रह रहा है या किसी दूसरे देश में रह रहा है, लेकिन आप उससे फेसबुक में बातचीत कर रहे हैं, तो आपको क्या ऐसा महसूस होगा कि आप उससे दूर हैं? नहीं महसूस होगा। ये जो वर्चुअल स्पेस है ये क्या कर रहा है, व्यक्तियों के रिलेशन को नज़दीक ला रहा है, उसे रियल बना रहा है। तो हम कह सकते हैं हमारा जो बात करने का माध्यम हो गया, हमारा जो इंटरकनेक्टेड का माध्यम हो गया, जिसके कारण हमारा जो कम्युनिटी के सदस्य, जो virtual community के सदस्य हैं, उनके साथ हमारा क्लोज्ड रिलेशनशिप बन रहा है। तो आई होप आपको आज की जो टॉपिक है वो अच्छी प्रकार से समझ में आ गई होगी। अगर आपको आज की क्लास से हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों से इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और इस तरह से आपको और भी कोई दूसरी कोई टॉपिक के बारे में जानकारी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। इससे मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन होगा और मैं आप लोगों को हेल्प करने के लिए पूरी तरह से रेडी रहूँगी। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।